आपको बहुत बहुत स्वागत है मैं नम दर्म और आप देखरों मैं चल करेड़र जो फ़ासे चल मैं सब्सक्राइब करें लोग बैल आइकन को जरूर प्रिस करें ताकि हर वीडियो को प्रॉपर नोटिकेस्टन आप लोगो मिलती रहे आज की वीडियो में भी एक अच्छी मैं चाहता था आप लोग यह जाने और इसका क्या इंपेक्ट पड़ेगा इंजिनिंग स्टुडेंट के करियर पे फ्यूचर पे इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं चलिए जब बात आई गई है देखो अभी क्या हुआ है रिसेंटली जब काउंसलिंग हुआ है लोग एडिवीशन नहीं है तो लगबग 45-50% सीटें इंजिनिंग के खाली रह गई है रिजन सबसे बड़ा रिजन आप लोगो तो बता ही है कि बेरोजगारी इंजिनिंग में इतनी बेरोजगारी बढ़ गई है लोग B.Sc और B.A. छोड़ के इंजिनिंग के पागल हो है कि लाको रुपए पर कमाने के सपने देखने लगें और वह सपने देखते देकते कहीं-कहीं लेजी हो गये और college भी पैसा कमाने के चक्कर में रहते ही हर Pride Engineering College का यही खानी है को पैसा कमाने है और यार आपको करियर क्वर्शर से कोई मतलब नहीं था ऐसे से इंजेनिंग कॉलेजें में बहुत साता है कि अपना भी缺फिट हो student का भी career secure हो जाए तो ऐसे college तो अभी चल रहे हैं लेकिन वो college जो सिर्फ अपने बारे में सोचे जो सिर्फ अपने पैसा बनाने के बारे में बंद हो चुके हैं और उस college में कोई addition नहीं मेरे किसाब से लगब साड़े तीन 400 college तो यूपी के बंद हो हैं बीटेक के कॉलेज और जो अब बीए करवा रहे हैं जो अच्छा परफॉर्म नहीं करें वो भी बंद होंगे जब एड़िशन नहीं होगा तो आइसे एक्षन लेना ही पड़ेगा ऐसे इंजिनिंग कॉलेज पे तो वो बंद होंगे यह होंगे और इससे स्टुटेंट का वेनिफेट होगा कि कम पास आउट होंगे और जॉब उनको इसली मिलेगी और जो भी पास आउट होंगे उनके लिए उपरचॉनिटी जनरेट होगी क्योंकि बहुत सारे लोग अभी पड़े हुए हैं मार्केट में बेरोजगार हैं बह तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो UPSC में जाना चाहते हैं और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो rust कर दिया जा परहा दिया चाहिए और फिर देखा जाए कि जो प्राइवेट इंजिनिंग कॉलेज है परफॉर्म कर रहे हैं तब जाकर के उनको रखा जाए और एक गुष्ट को यह भी बनाना चाहिए कि जो इंजिनिंग कॉलेज अच्छे प्लेस्मेंट ना दे परफॉर्म ना करें उसक लोगों का क्या राय है कि 2022 तक नए इंजिनिंग कॉलेज नहीं खुलेंगे अपना कमेंट जरूर सेयर करें और इस वीडियो को सारे दोस्तों तक पहुंचा है यह न्यूज एक्साइटिंग न्यूज है और अब क्या बोलें चैनल पर फर्स टाइम आया तो सब्सक्राइब कर लें थैंक यू जैहिंद नमस्कार दूस्तरी